स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज के वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर। यहाँ पर अपन आधुनिक काल से संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर पढ़ रहे हैं, तो सभी लोग आ जाइएगा, वीडियो से जुड़ जाइएगा लाइव क्लास से, और सभी लोग वीडियो को लाइक कर लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। रोज़ आपके लिए क्लास लाई जाती है शाम को चार बजे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर है। फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, क्या पूछा गया है देख लेते हैं। देखिए आज का फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पंचवटी प्रसंग काव्य के रचयिता कौन माने जाते हैं, ये आपसे पूछा गया है। मैथिली शरण गुप्त हैं, निराला है, जयशंकर प्रसाद हैं, केशव दास हैं। तो राजन जी, बिंदु जी, शिल्पा जी, नीता जी, रीना जी, सभी के लिए यहाँ पर सही आंसर चयन करना है। तो विकल्प नंबर बी आपका सही आंसर है। पंचवटी प्रसंग काव्य के रचयिता निराला माने जाते हैं। पंचवटी जो प्रसंग है एक ऐसा है, निराला है, निराला। तो निराला जी की रचना मानी जाती है सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, बिल्कुल सही। आकाश गंगा काव्य संग्रह किसका माना जाता है? आकाश गंगा काव्य संग्रह बालकृष्ण शर्मा नवीन, भगवती चरण वर्मा, रामकुमार वर्मा, उदय शंकर भट्ट। तो बावन में आप सभी का यहाँ पर जो सही आंसर आ रहा है तनु जी, वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा आकाश गंगा रामकुमार वर्मा जी का एक काव्य संग्रह माना जाता है। विकल्प नंबर आपका जो सी है वह यहाँ पर सही आंसर होगा। विकल्प नंबर तीन आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर तिरपन पूछा गया, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। सप्तपर्णा किसकी कृति है? सप्तपर्णा पूछा है अमित जी, लवली जी, ममता जी, और आप सभी का सही आंसर है कि सप्तपर्णा तो मानी जाती है किनकी? निराला प्रसाद, महादेवी वर्मा या फिर पंत। तो ये कृति उन्हीं की मानी जाती है किनकी? राकेश जी, महादेवी वर्मा की, जिन्हें आधुनिक युग की मीरा कहा जाता है। जगन जी, तो विकल्प नंबर आपका जो सी है वह आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। जिन्हें आधुनिक युग की मीरा कहा जाता है उन्हीं की कृति है, यानी कि महादेवी वर्मा। निहार, रश्मि, नीरजा, सांदगीत, यामा, दीपशिखा आदि इन्हीं की रचनाएं मानी जाती हैं। क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है, चौवनवा क्वेश्चन है, देखिएगा चौवनवा क्वेश्चन है, रबड़ छंद या केंचुआ छंद किस कवि की कविताओं को लक्ष्य कर कहा गया है, बताइए। दिनकर, धूमिल, निराला या फिर मुक्तिबोध। रबड़ छंद या केंचुआ छंद किस कवि की कविताओं को लक्ष्य कर कहा गया है? तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है कि विकल्प नंबर चौवन में जो सी है निराला, उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी को कहा गया है, बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया सभी लोगों ने विकल्प नंबर तीन यहाँ पर सही आंसर चयन क्या है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं। क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है कौन सा, यहाँ पर आपसे पचपनवा क्वेश्चन पूछा गया कि जयशंकर प्रसाद की किस कृति को पहले ब्रज भाषा में तथा बाद में खड़ी बोली में रूपांतरित किया गया, बताइएगा। चयन कीजिएगा प्रेम पथिक को, कानन कुसुम को, झरना को या फिर आंसू को। चयन कीजिएगा कौन सी वह रचना है। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है कि विकल्प नंबर यहाँ पर जो ए, क्या है सही आंसर, एक सही आंसर है प्रेम पथिक आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। प्रेम पथिक आपका सही आंसर लगा देते हैं, बिल्कुल सही। विकल्प नंबर ए जिन्होंने भी यहाँ पर चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर है। बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा। क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया कौन सा, छप्पनवा क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है। देखिए क्वेश्चन नंबर छप्पन है आपसे, निराला की जूही की कली उदाहरण है, किसका उदाहरण मानी जाती है निराला की जूही की कली? सभी लोग चयन करिएगा, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। चार विकल्प आपके यहाँ पर दिए गए हैं और क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर छप्पन है, तो छप्पन में सही आंसर है मात्रिक छंद, वर्णिक छंद या फिर मुक्त छंद या फिर इनमें से कोई नहीं। निराला की जूही की कली उदाहरण है, किसका उदाहरण है ये आपसे पूछा गया है। तो बहुत बढ़िया, बिल्कुल सही आंसर आप लोगों ने बताया है कि ये मुक्त छंद का उदाहरण मानी जाती है। विकल्प नंबर जो सी है, विकल्प नंबर तीन जो है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। बहुत बढ़िया, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं। क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया संतावन, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है कि पंत की पहली रचना बताना है कौन सी मानी जाती है। पंत की पहली रचना है वीणा है, ग्रंथि है, गिरजे का घंटा या फिर <laughs> इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन संतावनवा क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। चार विकल्प आपके दिए गए हैं और आप सभी का सही आंसर आ रहा है कि पंत जी की जो पहली रचना मानी जाती है वह कौन सी मानी जाती है। तो विकल्प नंबर आपका यहाँ पर सी सही आंसर होगा, गिरजे का घंटा। गिरजे का घंटा आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। बहुत बढ़िया, पंत की पहली रचना है, 1916 में ये प्रकाशित हुई थी। और पंत जी को जो है प्रकृति का सुकुमार कवि कहा जाता है, जो कि कई बार पूछा गया है। प्रकृति का सुकुमार कवि किन्हें कहा जाता है? सुमित्रानंदन पंत को। परिवर्तन, नौका विहार, एक तारा, युगवाणी, ग्राम्या, रजत शिखर वाणी आदि जो रचनाएं मानी जाती हैं वह सुमित्रानंदन पंत की मानी जाती हैं। छायावाद में वक्रता का वैभव मिलता है। प्रसाद के काव्य में निम्नलिखित में से किसका उत्कर्ष मिलता है? अंठावन में बताना है, बताइएगा। चार विकल्प यहाँ पर दिए गए हैं। क्वेश्चन नंबर अंठावन है और अंठावन में आप सभी का सही आंसर आ रहा है। क्या आ रहा है सही आंसर? तो छायावाद में वक्रता का वैभव मिलता है। प्रसाद के काव्य में निम्नलिखित में से किसका उत्कर्ष मिलता है? तो अभिव्यंजना आपका यहाँ पर जो बी है वह आपका यहाँ पर सही आंसर है, अभिव्यंजना। बिल्कुल सही। विकल्प नंबर दो जिन्होंने भी यहाँ पर चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है कौन सा, देखिए यहाँ पर दिया गया है उनसठवां क्वेश्चन। उनसठवां क्वेश्चन आपका ये रहा कि केवल सूक्ष्मगत सौंदर्य सत्ता का राग कहकर छायावाद का विरोध किसने किया था, ये आपके लिए बताना है। बताइएगा आचार्य शुक्ल जी ने या फिर महादेव वर्मा ने, शुक्ल या फिर सुमित्रानंदन पंत ने या फिर अज्ञेय ने। केवल सूक्ष्मगत सौंदर्य सत्ता का राग कहकर छायावाद का विरोध किसने किया था? तो आप सभी का सही आंसर है छायावाद का विरोध किया था महादेवी वर्मा ने। किन्होंने? महादेवी वर्मा ने। बिल्कुल सही आंसर होगा विकल्प नंबर दो जिन्होंने भी यहाँ पर चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। आधुनिक युग की मीरा कहा जाता है। छायावादी कवियों में महादेवी वर्मा ही रहस्यवाद के भीतर रही है। महादेवी वर्मा ने छायावाद को केवल सूक्ष्मगत सौंदर्य सत्ता का राग कहकर विरोध किया है। बांधो ना ना इष्ठाओं के लेखक कौन माने जाते हैं? बांधो ना नाव इष्ठाओं के लेखक कौन माने जाते हैं? उपेंद्र नाथ अश्क, निराला, जयशंकर प्रसाद या फिर मुक्तिबोध। साधना जी, कल्पना जी, सभी लोग चयन कीजिएगा। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है और आप सभी का सही आंसर आ रहा है कि उपेंद्र नाथ अश्क आपका यहाँ पर सभी का सही आंसर है। बांधो ना नाव इष्ठाव, अगर नाव को इष्ठाव बांधोगे तो अश्क बहाओगे अश्क, तो अश्क से क्या हो जाएगा? उपेंद्र नाथ अश्क आपका विकल्प नंबर ये वाला जो विकल्प है <coughs> वह आपका सही आंसर होगा, जो कि सभी लोगों ने, सभी के लिए पता है, सभी लोगों ने सही आंसर बताया है। प्रसाद की काव्य कृतियों का सही अनुक्रम आपके लिए यहाँ पर बताना है। इकसठवां क्वेश्चन है, कौन सा अनुक्रम यहाँ पर सही आंसर होगा बताइए। प्रसाद की यहाँ पर काव्य कृतियां दी गई हैं और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर क्या होगा? विकल्प नंबर सी आपका सही आंसर है। सी यानी कि उर्वशी, झरना, आंसू और उसके बाद लहर, ये वाला जो विकल्प है वह आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। प्रसाद जी की कृतियां इस प्रकार दी गई हैं। सबसे पहले उर्वशी, फिर वन मिलन, प्रेम राज्य, शोकोच्छ्वास, अयोध्या का उद्धार, बब्रू वाहन, कानन कुसुम, प्रेम पथिक, महाराणा का महत्व, चित्राधार, झरना, आंसू, लहर और आखिरी कामायनी 1935 की। क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर बासठ पूछा गया है। क्या पूछा गया है कि निम्नलिखित काव्य संग्रहों को उनके प्रकाशन वर्ष के अनुसार क्या करना है, सुमेलित करना है। तो चलिए सुमेलित कर देते हैं। यहाँ पर कोड भी एक बार देख लें, ये आपके यहाँ पर कोड दिए गए हैं, यहाँ पर आपको सुमेलित करना है। तो देखिएगा पल्लव जो है, पल्लव, पल्लव है 1926 से इसका प्रकाशन, वीणा 1927 प्रकाशन है और गुंजन 1932 माना जाता है गुंजन का प्रकाशन, और स्वर्ण किरण का जो है स्वर्ण किरण 1947 इसका प्रकाशन माना जाता है। तो विकल्प नंबर आपका यहाँ पर जो बी है वह आपका सही आंसर यहाँ पर होगा। बिल्कुल सही, विकल्प नंबर 2 जिन्होंने भी यहाँ पर चयन किया है उनका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर आपसे अगला यहाँ पर क्या पूछा गया है देखिएगा, यहाँ पर दिया गया है क्वेश्चन नंबर, यहाँ पर देखिएगा ये रहा क्वेश्चन नंबर 63 है कि गीत गुंज किस कवि की रचना है, बताइए। गीत गुंज किस कवि की रचना है? सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, सुमित्रा नंदन पंत, रामकुमार वर्मा या फिर महादेवी वर्मा। क्वेश्चन महत्वपूर्ण है, तिरसठवां क्वेश्चन आपसे यहाँ पर पूछा गया है और तिरसठ में आप सभी का सही आंसर होगा कि गीत गुंज किस कवि की रचना मानी जाती है। तो तिरसठ में आपका विकल्प नंबर एक सही आंसर होगा, ये सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी की रचना मानी जाती है। विकल्प नंबर एक जिन्होंने भी यहाँ पर चयन किया है उनका सही आंसर होगा। उन्नीस सौ चौवन की रचना है निराला जी की, गुंजन ये पंत जी की उन्नीस सौ बत्तीस की रचना है, चित्ररेखा रामकुमार वर्मा की रचना है ये जो है उन्नीस सौ पैंतीस की, और संध्यागीत महादेवी वर्मा की रचना है ये मानी जाती है उन्नीस सौ छत्तीस की रचना। पंत की काव्य रचनाओं का सही अनुक्रम आपके लिए बताना है, कौन सा अनुक्रम यहाँ पर सही आंसर होगा बताइए। पंत की काव्य रचनाओं का सही अनुक्रम यहाँ पर चयन करना है। मनीषा जी, राजीव जी, के एम मेनका जी चयन कीजिएगा। क्वेश्चन महत्वपूर्ण है और आप सभी का सही आंसर आ रहा है कि यहाँ पर आदित्य सिंह जी पूरी रचनाएं पंत जी की दी गई हैं, जिनमें विकल्प नंबर बी आपका सही आंसर होगा। पल्लव, गुंजन, युगांत और ग्राम्या, ये वाला विकल्प आपका यहाँ सही आंसर है। विकल्प नंबर दो जो है वह आपका सही आंसर होगा। बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, रचना काल के अनुसार आपके लिए यहाँ पर बताना है काव्यों का सही अनुक्रम क्या होगा, रचना काल के अनुसार पूछा है पैंसठ में, बताइए। पैंसठ में आपके लिए रचना काल के अनुसार बताना है कौन सा अनुक्रम यहाँ पर सही आंसर होगा। एक यहाँ पर चार विकल्प दिए गए हैं और विकल्प नंबर आपका यहाँ पर जो डी है वह सही आंसर होगा, यानी कि कानन कुसुम, आंसू, लहर और कामायनी, ये वाला जो विकल्प है वह आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। विकल्प नंबर डी वाला विकल्प आपका सही आंसर है। बहुत बढ़िया। कानन कुसुम ये उन्नीस सौ तेरह की रचना मानी जाती है और आंसू जो है उन्नीस सौ पच्चीस की रचना है, लहर उन्नीस सौ तैंतीस और कामायनी उन्नीस सौ पैंतीस की रचना मानी जाती है। क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर छियासठ क्या पूछा गया है, देखिएगा ये रहा क्वेश्चन नंबर छियासठ आपका कि उत्तरायण महाकाव्य के रचयिता कौन माने जाते हैं। छियासठ में आपके लिए चयन करना है, अयोध्या से उपाध्याय हरिऔध हैं, रामकुमार वर्मा हैं, या फिर सिया रामशरण गुप्त हैं, रामनरेश त्रिपाठी हैं। क्वेश्चन महत्वपूर्ण है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है छत्तीस में विकल्प नंबर आपका यहाँ पर उत्तरायण पूछा है और उत्तरायण ये जो कृति मानी जाती है, महाकाव्य माना जाता है, रामकुमार वर्मा का महाकाव्य माना जाता है। बी वाला विकल्प जो है वह आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। उत्तरायण महाकाव्य के रचनाकार रामकुमार वर्मा माने जाते हैं। और प्रिय प्रवास ये महाकाव्य किनका? हरिऔध का। आद्रा ये काव्य ग्रंथ है सियाराम शरण गुप्त का। और मिलन ये खंड काव्य है किनका? राम नरेश त्रिपाठी जी का। क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर सड़सठ पूछा गया है, यहाँ पर भी आपको क्या करना है, प्रकाशन के अनुसार इन रचनाओं का सही अनुक्रम बताना है। बताइए प्रकाशन के अनुसार यहाँ पर भी आपके लिए चयन करना है सही आंसर। तो आप सभी का यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सड़सठ में सही आंसर होगा कि विकल्प नंबर यहाँ पर जो डी है वह आपका सही आंसर है, अनामिका, पल्लव, लहर और नीरजा, ये वाला जो विकल्प है वह आपका सही आंसर होगा। अनामिका जो है 1933 की रचना है निराला जी की, उन्नीस सौ, सॉरी, उन्नीस सौ तेईस की रचना है, 1928 की रचना मानी जाती है पल्लव, 1933 में लहर का प्रकाशन हुआ है, जयशंकर प्रसाद की रचना है, और नीरजा 1935 की रचना है महादेवी वर्मा की। तो यहाँ पर बिल्कुल सही डी वाला विकल्प आपका सही आंसर होगा। छायावाद के समर्थन में सबसे पहला लेख लिखने वाले लेखक कौन माने जाते हैं? बताइएगा। जयशंकर प्रसाद हैं, न मुकुटधर पांडे हैं, श्रीधर पाठक हैं या नंद दुलारे वाजपेयी हैं? बताइए, चयन कीजिएगा। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर अड़सठ है और अड़सठ में सही आंसर है छायावाद के समर्थन में सबसे पहला लेख लिखने वाले लेखक कौन माने जाते हैं? तो वह माने जाते हैं मुकुटधर पांडे। कौन माने जाते हैं? मुकुटधर पांडे। आरुषि जी, लवली ठाकुर जी, बी वाला विकल्प आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। छवि शंकर जी बिल्कुल सही। छायावाद के समर्थन में सर्वप्रथम लेख मुकुटधर पांडे ने 1920 ईस्वी में जबलपुर से प्रकाशित श्री शारदा पत्रिका में हिंदी में छायावाद नामक शीर्षक से लिखा था। हिंदी में छायावाद शब्द का प्रयोग, प्रथम प्रयोग जो है मुकुटधर पांडे ने ही किया था। क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है देखिएगा यहाँ पर क्या पूछा है, क्वेश्चन नंबर आपका उनहत्तर दिया गया है। अग्निपथ के चार, अग्निपथ के पार चंदन चांदनी का देश किसकी पंक्ति मानी जाती है, ये आपके लिए बताना है, बताइए। चयन कीजिएगा, महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। क्या होगा सही आंसर? तो बहुत बढ़िया, सभी लोगों का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है कि क्या है सही आंसर? तो बहुत बढ़िया, सभी का यहाँ पर क्वेश्चन नंबर उनहत्तर में बी सही आंसर होगा, महादेवी वर्मा। विकल्प नंबर दो जिन्होंने भी यहाँ पर चयन किया है महादेवी वर्मा, उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। बहुत बढ़िया, अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा। देखिए यहाँ पर पूछा गया है, क्या पूछा गया है, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर सत्तर पूछा गया है, सत्तरवा क्वेश्चन है। अंग्रेजी स्वच्छंदता का, अंग्रेजी स्वच्छंदतावादी काव्य का प्रभाव हिंदी की किस काव्यधारा पर दिखाई देता है, बताइए। क्वेश्चन महत्वपूर्ण है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर क्या होगा ये चयन करना है। चार विकल्प दिए गए हैं और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर क्या होगा। क्वेश्चन महत्वपूर्ण है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है। क्या आ रहा है सही आंसर? विकल्प नंबर सी यानी कि स्वच्छ सी में आपका छायावाद जो है सही आंसर होगा। छायावाद जिन्होंने भी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर है। बहुत बढ़िया, विकल्प नंबर तीन आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर इकहत्तर पूछा गया है। देखिएगा इकहत्तरवा क्वेश्चन क्या पूछा है यहाँ पर कि छायावाद की निम्नलिखित विशेषताएं हैं, कौन सी हैं, ये आपके लिए चयन करना है। चयन कीजिएगा, क्या होगा सही आंसर। चार विकल्प आपके दिए गए हैं, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और सभी लोग चयन कीजिएगा, क्या होगा इसका सही आंसर। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है। क्या आ रहा है सही आंसर? छायावाद की निम्नलिखित विशेषताएं हो सकती हैं, तो ये आपके यहाँ पर कोड दिए गए हैं जिनमें आपका ये वाला जो सही आंसर होगा बिल्कुल। हाँ, वैसे 1928 माना जाता है, बिल्कुल 1928 माना जाता है, लेकिन 1928 आपका ना हो तो आप जो है 26 वाला विकल्प या ऐसे जो है 26 दिया गया है तो 26 आपका जो है सही आंसर होगा। अगर 1928 है तो 1928 आपका दीपक जी सही आंसर है। यहाँ पर डी वाला विकल्प आपका सही आंसर है, तीन दो तीन सही। और जो चौथा है वह आंशिक, आंशिक सही है। इस प्रकार जो है आपका यहाँ पर दिया गया है तीन।
इस प्रकार आपका सही आंसर यहाँ पर दिया गया है। ये डी वाला जो विकल्प है, डी वाला, वह आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं क्या पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर बहत्तर है, रचना काल की दृष्टि से निम्नलिखित कृतियों का सही अनुक्रम कौन सा होगा? बहत्तर में आपके लिए चयन करना है, चयन कीजिएगा। चार विकल्प आपके दिए गए हैं, नीलम जी, नेहा जी, छवि जी, भावना जी। क्या होगा सही आंसर? और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है कि रचना काल की दृष्टि से पूछा गया है निम्नलिखित कृतियों का सही अनुक्रम, तो विकल्प नंबर डी वाला विकल्प यहाँ पर भी पल्लव, कामायनी, दीपशिखा, कुकुरमुत्ता, ये वाला जो विकल्प है विकल्प नंबर चार, वह आपका सही आंसर होगा। देखिएगा पल्लव उन्नीस सौ अट्ठाईस, देखिएगा यहाँ पर अट्ठाईस दिया है तो अट्ठाईस ही जो है आपका यहाँ पर माना जाता है। दीपक जी अगर अट्ठाईस नहीं रहता है तो उसके आसपास वाले विकल्प जो हैं दिए रहते हैं छब्बीस, तो वह आपका सही आंसर। सुमित्रा नंदन पंत की रचना है कामायनी उन्नीस सौ पैंतीस, जयशंकर प्रसाद, दीपशिखा उन्नीस सौ बयालीस, महादेवी वर्मा। अब कामायनी में आपको भी कंफ्यूजन रहता है क्योंकि कहीं कहीं आपका जो है कामायनी पैंतीस नहीं दिया रहता, कितना दिया रहता है, छत्तीस दिया रहता, तो वहां पर छत्तीस लगाना पड़ता है, छत्तीस सही आंसर वहां पर लगाते हैं। तो वैसे तो अधिकतर पैंतीस दिया रहता है, लेकिन कहीं आपने पढ़ा होगा कई बार छत्तीस भी आपको मिलता है कामायनी का। कुकुरमुत्ता उन्नीस सौ बयालीस की ये भी रचना सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी की। क्वेश्चन आपका यहाँ पर अगला क्या पूछा गया है, देखिएगा यहाँ पर आपका यहाँ पर पूछा गया है तिहत्तरवा क्वेश्चन है, निराला की रचनाओं का सही अनुक्रम बताइएगा, क्या होगा सही आंसर? हाँ आनंद जी बिल्कुल, तो महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है, तिहत्तरवा क्वेश्चन है, निराला की रचनाओं का सही अनुक्रम आपके लिए चयन करना है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा विकल्प नंबर एक अनामिका, परिमल, गीतिका और कुकुरमुत्ता, ये वाला जो विकल्प है वह आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। बहुत बढ़िया, वह आपका यहाँ पर विकल्प नंबर एक पिंकी जी जिन्होंने भी चयन किया है उनका सही आंसर होगा। बहुत बढ़िया, अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं। क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर चौहत्तरवा क्वेश्चन क्या पूछा गया है, देखिएगा ये रहा क्वेश्चन नंबर चौहत्तर है, कामायनी के सर्गों का सही अनुक्रम बताना है, कौन सा अनुक्रम यहाँ पर सही आंसर होगा? चिंता काम आशा श्रद्धा, श्रद्धा आशा चिंता काम, चिंता आशा श्रद्धा काम, आशा काम श्रद्धा चिंता। क्वेश्चन नंबर 74 का सही आंसर चयन कीजिएगा सभी लोग। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा कामायनी के सर्गों का सही अनुक्रम कौन सा माना जाता है? चिंता आशा श्रद्धा काम, ये वाला जो विकल्प नंबर सी है वह आपका सही आंसर होगा। बहुत बढ़िया, कामायनी में जो है जयशंकर प्रसाद जी का ये जो है माना जाता है महाकाव्य, जिसमें पंद्रह सर्ग दिए गए हैं, जिसमें इनके सर्गों का सही अनुक्रम इस प्रकार है: चिंता आशा श्रद्धा काम, वासना, लज्जा, कर्म, ईशा, इड़ा, स्वप्न, संघर्ष, निर्वेद, दर्शन, रहस्य तथा आनंद। ये पूछा जाता है अंतिम सर्ग, प्रथम सर्ग कौन सा, इस प्रकार के क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। जूही की कली कविता के रचयिता बताना है कौन माने जाते हैं, पंत, निराला, प्रसाद या फिर महादेवी वर्मा। और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है, क्या आ रहा है सही आंसर? जूही की कली कविता के कवि कौन माने जाते हैं? क्वेश्चन महत्वपूर्ण है, आप सभी का सही आंसर आ रहा है कि जूही की कली निराला जी की रचना मानी जाती है। विकल्प नंबर बी जिन्होंने भी यहाँ पर चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर है। विकल्प नंबर दो आपका सही आंसर है, बिल्कुल सही। गिरजे का घंटा सुमित्रा नंदन पंत की रचना है। सावन पंचक जयशंकर प्रसाद, जाग बेसुध जाग ये महादेव वर्मा की रचना मानी जाती है। क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है कौन सा छिहत्तरवा क्वेश्चन है, निम्नलिखित काव्य संग्रहों के प्रकाशन का सही अनुक्रम क्या है, बताइएगा। हाँ साधना शुक्ला जी, क्वेश्चन महत्वपूर्ण है। क्वेश्चन नंबर छिहत्तर <coughs> आपसे यहाँ पर पूछा गया है, छिहत्तर में आप सभी का क्या होगा सही आंसर, ये आपको बताना है। निम्नलिखित काव्य संग्रहों के प्रकाशन का सही अनुक्रम क्या माना जाता है? क्या सही आंसर? सी आपका सही आंसर है। ग्रंथि, वीणा, पल्लव, गुंजन, ये वाला जो विकल्प है वह आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। बहुत बढ़िया। ग्रंथि, वीणा, पल्लव, गुंजन, इस प्रकार ग्रंथि जो है 1920, वीणा 1927, पल्लव 28, गुंजन 1932, ये इनकी रचना मानी जाती है। फिर आती है युगांत, युगवाणी, ग्राम्या, स्वर्णकिरण, स्वर्णधूलि, युगपथ, उत्तरा, वाणी, कला और बूढ़ा चांद, अतिमा, लोकायतन, चिदम्बरा और सत्यकाम 1975 की ये रचना है सत्यकाम। क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है कौन सा सतहत्तरवा क्वेश्चन है, प्रसादकृत प्रलय की छाया की विषय वस्तु के केंद्र में है महाराणा प्रताप का पराभव, पद्मिनी का अग्निदाह या फिर जल प्रलय या रानी कमलावती का पश्चाताप। क्वेश्चन महत्वपूर्ण है और आप सभी का यहाँ पर क्या होगा सही आंसर ए चयन करना है। प्रसाद कृत प्रलय की छाया की विषय वस्तु के केंद्र में है रानी कमलावती का पश्चाताप। विकल्प नंबर आपका जो डी है वह आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। विकल्प नंबर चार जिन्होंने भी यहाँ पर चयन किया है उनका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है कौन सा अठहत्तरवा क्वेश्चन है कि निम्नलिखित कृतियों का सही अनुक्रम बताना है, कौन सा अनुक्रम यहाँ पर सही होगा। अठहत्तरवा क्वेश्चन है, लाइक शेयर अवश्य कर लीजिएगा जिन्होंने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, लाइक करते जाइएगा। रोज आपके लिए इसी तरह की एक क्लास लाई जाती है।
और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है। निम्नलिखित कृतियों का सही अनुक्रम चयन करना है, तो इनमें आपका जो सही अनुक्रम होगा आंसू, ग्रंथि, नए पत्ते, ठंडा लोहा, विकल्प नंबर सी जो है वह आपका सही आंसर होगा। ग्रंथि तो बिल्कुल सही, यहाँ पर आपका जो है सी वाला विकल्प आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है कौन सा, उन्यासीवा क्वेश्चन हिमकिरीटनी पूछा गया है, ये किसकी रचना है? हिमकिरीटनी बताना है, क्या होगा सही आंसर? हिमकिरीटनी किनकी रचना मानी जाती है, चयन कीजिएगा। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और आप सभी का सही आंसर आ रहा है माखनलाल चतुर्वेदी, हरिऔध, बालकृष्ण शर्मा नवीन या सोहन लाल द्विवेदी। ये यहाँ पर गड़बड़ हो गया है, आगे पीछे हो गई। ये जो है ग्रंथि यहाँ पर होती और आंसू यहाँ पर होता, इस प्रकार जो है यहाँ पर सही होता। बिल्कुल ग्रंथि 1920 की है और आंसू 1925 की रचना मानी जाती है। ये आगे पीछे हो गए हैं तो ये प्रश्न आपका जो है गलत हो गया है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर पूछा गया है कौन सा, उन्यासीवा क्वेश्चन, हिमकिरीटनी किसकी रचना है? तो हिमकिरीटनी जो है माखनलाल चतुर्वेदी की रचना मानी जाती है। एक भारतीय आत्मा के नाम से इनको जाना जाता है माखनलाल चतुर्वेदी को। और क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है, यहाँ पर देखिएगा अगला अस्सीवा क्वेश्चन है, निम्नलिखित काव्य कृतियों का सही अनुक्रम क्या होगा बताइएगा, चयन कीजिएगा। अस्सीवा क्वेश्चन है, क्या है सही आंसर? देवव्रत जी, शिल्पा जी, रोहिणी जी। निम्नलिखित काव्य कृतियों का सही अनुक्रम क्या होगा ये चयन करना है। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है। यहाँ पर भारत भारती, पल्लव, अनामिका और दीप शिखा, ये वाला जो विकल्प है विकल्प नंबर डी वह आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। विकल्प नंबर चार आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है कौन सा, इक्यासीवा क्वेश्चन है कि निम्नलिखित कृतियों को, कवियों को उनकी कृतियों के साथ सम्मिलित करना है। चलिए सम्मिलित कर देते हैं। यहाँ पर कोड भी दिए गए हैं तो कोड में आपको जो है सम्मिलित करना है। चलिए सम्मिलित कर देते हैं सभी लोग। कोड एक बार देख लीजिएगा यहाँ पर। तो देखिए यहाँ पर सुमित्रा नंदन पंत की रचना बताना है कौन सी मानी जाती है। सुमित्रा नंदन पंत की रचना स्वर्ण धूली है और जयशंकर प्रसाद की रचना लहर मानी जाती है। निराला की रचना मानी जाती है कौन सी? निराला की रचना मानी जाती है अर्चना। और ये जो हरिवंश राय बच्चन जी हैं इनकी रचना है एकांत संगीत। इस प्रकार यहाँ पर सम्मिलित किए गए हैं। बहुत बढ़िया। बाबरा अहेरी अज्ञेय की रचना मानी जाती है अज्ञेय।
यहाँ पर कोड में आपका डी वाला जो विकल्प है वह आपका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है कौन सा बयासीवा क्वेश्चन है। शेर सिंह का शस्त्र समर्पण की रचनाकार कौन मानी जाती हैं? बयासी में चयन कीजिएगा, निराला हैं, दिनकर हैं, सुभद्रा कुमारी चौहान हैं या जयशंकर प्रसाद हैं। चयन कीजिएगा, क्वेश्चन महत्वपूर्ण पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर बयासी है और बयासी में आप सभी का सही आंसर आ रहा है। शेर सिंह का शस्त्र समर्पण ये रचना मानी जाती है किनकी? जयशंकर प्रसाद आपका डी वाला जो विकल्प है वह आपका सही आंसर होगा। जयशंकर प्रसाद की रचना मानी जाती है। और जूही की कली ये निराला जी की रचना है, दिल्ली ये जो है रामधारी सिंह दिनकर की रचना है और झांसी की रानी ये सुभद्रा कुमारी चौहान की रचना मानी जाती है। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर पूछा गया है तिरासीवा क्वेश्चन है। देखिएगा, निम्नलिखित में से कृति कालक्रम की दृष्टि से कौन सा सही अनुक्रम है? अनुक्रम आपके लिए बताना है, बताइए। क्वेश्चन महत्वपूर्ण है, तिरासी का सही आंसर चयन करना है सभी के लिए। कालक्रम की दृष्टि से सही अनुक्रम चयन करना है, कौन सा यहाँ पर अनुक्रम सही आंसर होगा? तो सबसे पहले यहाँ पर कौन सी रचना आएगी? निहार, रश्मि, दीपशिखा, सांध्य गीत। ये वाला जो विकल्प है बी, वह आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। विकल्प नंबर दो सही आंसर है, निहार, रश्मि, दीपशिखा और सांध्य गीत। तो बी वाला विकल्प आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। बिल्कुल सही, सभी लोगों ने जिन्होंने बी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। और यहाँ पर देखिएगा ये दिए गए निहार 1930, रश्मि 1932, नीरजा 1935, चांदगीत 36, न्यामा 40, दीपशिखा 42 और जो सप्तपर्णा रचना है ये 1960 की रचना है। ये रचनाएं किनकी हैं? महादेवी वर्मा की रचनाएं मानी जाती हैं, जिन्हें आधुनिक युग की मीरा कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर चौरासी पूछा गया है, सही कृति क्रम को पहचानना है, बताइए। यहाँ पर भी आपके लिए सही कृति क्रम को पहचानना है, कौन सा क्रम यहाँ पर जो है सही आंसर होगा। रीमा जी, सभी लोग चयन करेंगे। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर है, लाइक अवश्य कर लेंगे जिन्होंने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, एक बार लाइक अवश्य कर लें और शेयर कर दें। रोज आपके लिए क्लास लाई जाती है शाम को चार बजे। और यहाँ पर आपका सही आंसर होगा पल्लव, गुंजन, युगांत, युगवाणी। विकल्प नंबर ए वाला जो है वह आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। ये सुमित्रा नंदन पंत की रचनाएं दी गई हैं जिसमें पल्लव, गुंजन, युगांत, युगवाणी ये वाला क्रम जो है वह आपका यहाँ पर सही आंसर होगा।
बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर यहाँ पर आपसे पूछा गया है कौन सा, क्वेश्चन नंबर पचासी आपसे पूछा गया है, सबका निचोड़ लेकर तुम सुख से सूखे जीवन में, बरसों प्रभात हिमकन सा आंसू इस विश्व सदन में। उक्त काव्य पंक्तियों की रचयिता कौन मानी जाती हैं? ये पंक्तियां जो दी गई हैं किन की मानी जाती हैं? निराला, प्रसाद, महादेव वर्मा या फिर पंत। और आप सभी का सही आंसर होगा राजन सिंह जी। विकल्प नंबर आपका बी जो है वह आपका सही आंसर है, जयशंकर प्रसाद यहाँ पर सही आंसर होगा। बी वाला विकल्प जिन्होंने भी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर है जयशंकर प्रसाद, यहाँ पर उन्हीं की ये पंक्तियां दी गई हैं। क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर छियासी पूछा गया, देखिएगा छियासीवा क्वेश्चन यहाँ पर है, ये रहा क्वेश्चन नंबर छियासी। ये यहाँ पर पूछा है कि निम्नलिखित में से कौन सी रचना पंत की नहीं है? सुमित्रा नंदन पंत की रचना नहीं बताना है आपके लिए। युगपथ, अतिमा, उत्तरा या फिर गीत गुंज, बताइए। चार विकल्प यहाँ पर दिए गए हैं, इनमें से आपको सही आंसर चयन करना है। और निम्नलिखित में से कौन सी रचना सुमित्रा नंदन पंत की नहीं है? तो आप सभी का यहाँ पर डी वाला विकल्प आपका सही आंसर है, यानी कि गीत गुंज ये रचना नहीं मानी जाती है, बाकी की रचना यहाँ पर युगपथ, अतिमा, उत्तरा ये रचना मानी जाती है। तो डी वाला विकल्प यहाँ पर सही आंसर होगा। ये निराला की रचना मानी जाती है गीत गुंज, ना कि सुमित्रा नंदन पंत की। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर अगला क्या पूछा गया है देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है सतासीवा क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सी रचना महादेवी वर्मा की है, बताइए। चयन कीजिएगा, महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा, क्या होगा सही आंसर बताइए। निम्नलिखित में से कौन सी रचना महादेवी वर्मा की है पूछा है, तो वीणा है, गीतिका है, निशा है, नीरजा है। तो सतासी में आप सभी का यहाँ पर सही आंसर क्या होगा? विकल्प नंबर आपका डी यहाँ पर सही आंसर होगा। विकल्प नंबर चार जिन्होंने भी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर है। बहुत बढ़िया, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर अठासीवा क्वेश्चन पूछा गया है, देखिएगा यहाँ पर ये पंक्तियां दी गई हैं। फिर परियों के, के फिर परियों के बच्चों से हम स्वर्ग सीप के पंख पसार, समुद्र पैरते सुचि ज्योत्सना में पकड़ इंद्र के कर सुकुमार। इन पंक्तियों के रचनाकार कौन माने जाते हैं? अठासी में आपके लिए यहाँ पर चयन करना है। सुमित्रा नंदन पंत हैं, महादेव वर्मा हैं, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला हैं या फिर जयशंकर प्रसाद हैं। और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है। क्या रहा है सही आंसर? विकल्प नंबर एक, यानी कि पंत जी की पंक्तियां मानी जाती हैं। विकल्प नंबर एक जिन्होंने भी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है, नवासीवा क्वेश्चन है। देखिएगा यहाँ पर दिया गया है नवासीवा क्वेश्चन। ये रहा क्वेश्चन नंबर नवासी, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, प्रकाशन वर्ष के अनुसार बताना है। सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की निम्नलिखित रचनाओं का सही अनुक्रम कौन सा यहाँ पर सही होगा, बताइए क्या होगा सही आंसर, चयन कीजिएगा, बताइए। और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा, क्या होगा सही आंसर? प्रकाशन वर्ष के अनुसार बताना है, निराला की रचनाएं दी गई हैं और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है विकल्प नंबर एक, गीतिका, अणिमा, अर्चना, आराधना, ये वाला जो विकल्प है वह आपका यहाँ पर सही आंसर है। बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर नब्बे है। देखिएगा ये रहा क्वेश्चन नंबर नब्बे। सूची एक को सूची दो से आपके लिए यहाँ पर सम्मिलित करना है कि किस रचना का, किस कविताओं का जो है प्रकाशन वर्ष यहाँ पर क्या माना जाता है, बताइएगा। यहाँ पर आपके कोड भी दिए गए हैं, एक बार कोड देख लेते हैं कौन सा विकल्प आपका यहाँ पर कोड में सही आंसर होगा। यहाँ पर देख लीजिएगा, चार विकल्प आपके यहाँ पर दिए गए हैं और आपका यहाँ पर देखिएगा सबसे पहले कुकुरमुत्ता ये रचना किनकी मानी जाती, सॉरी इसका प्रकाशन पूछा है उन्नीस सौ बयालीस, हुंकार उन्नीस सौ उनतालीस और भग्नदूत, भग्नदूत का माना जाता है उन्नीस सौ तैंतीस प्रकाशन और प्रे, प्रेम संगीत का प्रकाशन माना जाता है उन्नीस सौ सैंतीस। विकल्प इस प्रकार जो है यहाँ पर सम्मिलित कर दिए हैं। दीपक जी बिल्कुल सही आंसर है, बहुत बढ़िया। विकल्प नंबर जो डी यहाँ पर देखिए एक कोड दिए गए थे, कोड में आपका जो विकल्प नंबर चार है वह आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, इस प्रकार यहाँ पर जो है सम्मिलित किए गए थे। बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन यहाँ पर क्या पूछा गया है, क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर दिया गया है नाइन्टी वन वा क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। यहाँ पर जयशंकर प्रसाद की काव्य कृतियां दी गई हैं, जिनका अनुक्रम आपके लिए यहाँ पर सही अनुक्रम बताना है। कौन सा अनुक्रम 91 में आपका सही आंसर होगा बताइए। क्वेश्चन महत्वपूर्ण है, लाइक अवश्य कर लेंगे सभी लोग जिन्होंने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, लाइक अवश्य कर लीजिएगा। महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है, जयशंकर प्रसाद की निम्नलिखित काव्य कृतियों का सही अनुक्रम बताना है। और आप सभी का यहाँ पर जो डी है, कानन कुसुम, झरना, आंसू और लहर, ये वाला विकल्प आपका चार जो है वह आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। यहाँ पर बिल्कुल सही डी वाला विकल्प आपका यहाँ पर सही आंसर है। कानन कुसुम 1913 की रचना है और झरना जो रचना है, झरना 1918, आंसू 1925 और लहर 1933 की रचना मानी जाती है। बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर यहाँ पर बानवे आपसे पूछा गया है, काम मंगल से पंडित श्रेय सर्ग इच्छा का है परिणाम, तिरस्कृत कर उसको तुम भूल बनाते हो असफल अवधान। ये असफल भवधाम भवधाम लिखा है यहाँ पर, तो बताइएगा ये पंक्तियां किन की मानी, ये पंक्तियां जो हैं कामायनी के किस सर्ग की ये पंक्तियां मानी जाती हैं बताइएगा। ये चयन करना है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है। वह आपके लिए सर्ग आपके लिए बताना है, वासना है, काम है, श्रद्धा है, लज्जा है, इनमें से चयन करना है। तो सभी लोग बता रहे हैं कि विकल्प नंबर जो सी है भाई यहाँ पर सही आंसर होगा, यानी कि श्रद्धा आप सभी का सही आंसर है। बहुत बढ़िया। कामायनी महाकाव्य जो है इसमें पंद्रह सर्ग हैं, पंद्रह सर्ग पूछे जाते हैं और 1935 इसका रचना काल माना जाता है, प्रसाद जी की रचना मानी जाती है कामायनी। तो इस प्रकार के जो है बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर थे। तो सभी लोग वीडियो को लाइक कर लें, आगे और भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर हैं जो अपन अगली क्लास में अब करेंगे। तो अगली क्लास आपकी एक साढ़े सात बजे होती है शाम को, जहां पर आपके लिए लाए जाते हैं सामान्य हिंदी से संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर। सामान्य हिंदी के क्वेश्चन होते हैं, हिंदी व्याकरण के क्वेश्चन होते हैं। सभी के लिए उस क्लास से जुड़ना है। वीडियो को लाइक कर लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। तो लाइक शेयर अवश्य कर लेंगे। राजन जी बिल्कुल, मनीषा जी, वैष्णवी जी, मंजू जी, अमित जी, लवली ठाकुर जी और नीलम जी, राजीव मौर्य जी, शिल्पा सिंह जी, अमित सिंह जी, बिंदु जी, पार्वती जी, वैष्णवी जी और रीता जी, विशाल कुमार जी, तनु जी, नेहा जी, कल्पना जी, देवव्रत पांडे जी और मंजू जी, अनीता जी, राकेश जी, रिया वाड्रा जी, संगीता जी और यहाँ पर संध्या जी, आनंद आनंद जी और पार्वती जी, बिंदु जी, शिल्पा जी, जगन जी, मनीषा, शिवी जी, प्रीति जी, भावना गंगवार जी, सभी के लिए जितेंद्र जी, अनीता जी, लाइक अवश्य कर लेना है सभी को जिन्होंने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, लाइक अवश्य करते जाइएगा सभी लोग। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। दीपक पवार जी, लवली ठाकुर जी, हिंदी साहित्य जी, तो सभी लोग लाइक शेयर अवश्य करिएगा। राकेश गोस्वामी जी, और आज के वीडियो में बस इतना ही। सभी के लिए जय हिंद।